Hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करेंगे BHEL के बारे में और BHEL में दो बड़ी खुशखबरियां सामने आ रही है, उसके बारे में हम बात करेंगे। साथ ही बात करेंगे एक डिविडेंड पेइंग स्टॉक के बारे में जो आपको 200% तक का डिविडेंड देने वाला है। सो गाइस, वीडियो को आगे कंटिन्यू करूँ उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए। तो करते हैं वीडियो को स्टार्ट और चलते हैं BHEL के ऊपर। सो गाइस, यहाँ पर हम आ गए हैं BHEL की, यहाँ पर कुछ दो न्यूज़ है सामने, उन्हें हम डिस्कस कर लेते हैं। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो ICICI डायरेक्ट ने एक टारगेट दिया है और ICICI डायरेक्ट ने टारगेट दिया है बासठ रुपये का। यहाँ पर अगर देखा जाए तो स्टॉक में अभी बासठ रुपये का लेवल अचीव नहीं किया है, उस लेवल तक जाना अभी बाकी है। तो ये एक बड़ी खबर सामने आ रही है। वही अगर बात करें तो स्टॉक अगर देखा जाए जो फाइनेंशियल एक्सप्रेस है उनके रडार पे हमें BHEL नज़र आ रहा है। यहाँ पर सजेस्ट किया है BHEL को चार्ट के बेसिस पे। तो चार्ट के बेसिस, बेसिस पे एक क्वेश्चन आता है कि स्टॉक को क्यों सजेस्ट किया जा रहा है, क्या स्टॉक गिरने वाला है या फिर बढ़ने वाला है। तो गाइस दो ही रीजंस के कारण यहाँ पर, अ, चार्ट को देखा जाता है। यहाँ पर आइडेंटिफाई किया जाता है कि स्टॉक किस, अ, डायरेक्शन में जाने वाला है। और यहाँ पर एक चीज़ अगर मैं कहूँ तो बिल्कुल उस डायरेक्शन को हम आइडेंटिफाई करेंगे इस वीडियो में। तो लेवल्स को भी हम देखने वाले हैं। तो यहाँ पर चलते हैं BHEL के लेवल्स को हम देख लेते हैं। सो गाइस, पहले हम BHEL के लेवल को as a short term basis पे देखने वाले हैं, क्या किस हिसाब से स्टॉक ट्रेड कर रहा है, किस हिसाब से अपसाइड डाउन मोमेंटम यहाँ पर स्टॉक में चल रहे हैं। यहाँ पर इन लेवल्स को लेकर मैं पहले भी कई बार डिस्कस कर चुका हूँ। यहाँ पर हमने क्लियरली कहा था कि स्टॉक में अगर इस पर्टिकुलर लेवल को ब्रेक करता है तो एक अच्छा मोमेंटम स्टॉक में शिफ्ट होने वाला है और उसके बाद हमें वो देखने भी मिला। यहाँ पर अगर देखें तो कहीं ना कहीं एक head and shoulder type pattern भी बनता हुआ नज़र आ रहा था और बिल्कुल यहाँ पर कई बार स्टॉक्स में रिजेक्शंस थे और फाइनली स्टॉक ने इस पर्टिकुलर लेवल पे, इस लेवल पे गाइस यहाँ पर स्टॉक ने एक ब्रेकआउट भी दिया है। ब्रेकआउट मिलने के बाद क्या हुआ, ब्रेकआउट मिलने के बाद स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, फिर स्टॉक ने यहाँ पर सपोर्ट लिया। ऑलरेडी ये शेयर दो बार सपोर्ट ले चुका है, यहाँ पर आप देख सकते हो। और बिल्कुल सपोर्ट लेते से ही स्टॉक ऊपर की ओर गया। यहाँ पर छप्पन रुपये से छप्पन रुपये पचास पैसे तक का स्टॉक ने एक स्ट्रांगली हाई भी देखने को हमें मिला है। बिल्कुल स्टॉक ने हाई भी बताया है और इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक नीचे आता गया। यहाँ पर डबल टॉप टाइप पैटर्न बना, फिर स्टॉक नीचे आया। बट कहीं ना कहीं जिस लेवल पे स्टॉक में ब्रेकआउट मिले हैं, जिस लेवल पे ब्रेकआउट मिले हैं उसी लेवल पे ये शेयर फिर से सपोर्ट लेता हुआ नज़र आ रहा है। तिरपन रुपये पचास पैसे का ये लेवल है। इस लेवल पे स्टॉक इस लेवल तक गिरेगा, फिर यहाँ से एक अच्छा जंप लगा सकता है। तो देखना होगा मंडे के दिन क्या होता है। गाइस वही बात कर ले स्टॉक में कुछ बड़े लेवल्स की बात करें तो यहाँ पर बड़े लेवल्स पॉजिटिव है हम, और वही बात करें तो स्टॉक में यहाँ पर आईसीआईसीआई डायरेक्ट की ओर से 60 प्लस रुपीज़ के अराउंड का टारगेट दिया जा रहा है, बट यहाँ पर हम 80 रुपीज़ के अराउंड का टारगेट स्टॉक में रख रहे हैं। सो, उसके पीछे का रीज़न क्या है? सिंपल सा रीज़न है, सिंपल सा एनालिसिस है। स्टॉक ने कई बार रिजेक्शन खाए हैं, कई बार सपोर्ट रेजिस्टेंस यहाँ पर स्टॉक ने बताया है। वही बात करें तो इस पर्टिकुलर लेवल पे शेयर काफ़ी टाइम से सपोर्ट ले रहा था। तिरतालीस रुपये पचास पैसे के लेवल पे हमने बाय करने के लिए कहा था और जिन जिन लोगों ने इस पर्टिकुलर लेवल्स पे बाय किया होगा अच्छे प्रॉफिट्स उन्होंने कमाए होंगे। और जो सैप, सैप इन्वेस्टर्स हैं, जो सैप तरीके से इन्वेस्ट करना चाहते हैं, जो सैप ट्रेडर्स हैं, उनको भी मैंने कहा था कि यहाँ पर एक मोमेंटम पचास रुपये के अराउंड का मोमेंटम आएगा, उस पर्टिकुलर लेवल पे भी आप अगर बाय करते हो तो एक अच्छा मोमेंटम आपको मिल सकता है। और अभी भी वो टाइम बीता नहीं है, अभी भी आप बाइंग की ओर जा सकते हो। चौपन रुपये के अराउंड स्टॉक अभी भी ट्रेड कर रहा है मार्केट में। वही बात करें तो इस पर्टिकुलर लेवल से स्टॉक में एक रिजेक्शन था, यहाँ से स्टॉक नीचे आता फिर रिजेक्शन। यहाँ पर अगर देखें तो एक पैटर्न यहाँ पर क्रिएट हुआ है। यहाँ से भी अगर मैं ट्रेड लाइन बनाऊँ तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक फॉलिंग वेज टाइप पैटर्न है, अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक ने यहाँ पर बताया है। और साथ ही बात करें तो स्टॉक ने एक ब्रेकआउट भी दिया है इस पर्टिकुलर लेवल पे और रिटेस्ट करके स्टॉक सीधा एटी रुपीज़ के अराउंड जा सकता है। एटी रुपीज़ के लेवल को इजी तरीके से ये शेयर अचीव कर सकता है। तो गाइस बिल्कुल आपको स्टॉक में पॉजिटिव रहना है, अच्छे रिटर्न ये शेयर दे सकता है। और वही बढ़ते हैं आगे बड़े टाइम फ्रेम पर एक तगड़ा लेवल मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर स्टॉक में देखें तो इस पर्टिकुलर लेवल पे सपोर्ट था, यहाँ पे से सपोर्ट लेके स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगा, यहाँ पर भी सपोर्ट लेके ऊपर गया था और यहाँ पर भी सपोर्ट लेके स्टॉक ऊपर की ओर जा रहा है। हमें लग रहा था कि स्टॉक कुछ इस पैटर्न के हिसाब से डाउन जाएगा, बट इसने एक अच्छा तगड़ा हाई लगाया। और बात करें यहाँ पर अगर मैं एक ट्रेड लाइन बनाऊँ तो एक ब्रेकआउट का सीन भी स्टॉक ने यहाँ पर क्रिएट किया है। अपसाइड डाउन मोमेंटम स्टॉक में हुए, यहाँ पर से स्टॉक सीधा ऊपर की ओर जाता हुआ नजर आ सकता है। तो यहाँ पर गैस अगर देखें तो 200 के टारगेट भी नज़र आते हैं, वन ट्वेंटी के अराउंड के टारगेट भी नज़र आते हैं, बट जो हमारा लेवल है वो है एटी रुपीज़ के अराउंड का। एटी रुपीज़ के अराउंड का जो लेवल है वो ईजी तरीके से BHEL अचीव करके दे सकता है। तो गाइस आज स्टॉक में हुआ क्या वो हम देख लेते हैं। सो BHEL की अगर बात करें आज की तो यहाँ पर स्टॉक में एक गिरावट नज़र आई है, बिल्कुल स्टॉक गिरता हुआ आज नज़र आया है। भारत हैवी इलेक्ट्रिकल्स लिमिटेड चौपन रुपये के प्राइस पे स्टॉक ने क्लोजिंग दी। क्लोजिंग देने के बाद अगर देखें तो स्टॉक ने नेगेटिव रिटर्न्स के साथ क्लोजिंग दी है, दो रुपये बीस पैसे तक की गिरावट नजर आई है। थ्री पॉइंट नाइन्टी वन परसेंट के बेसिस पे शेयर गिरा है। तो गाइस बिल्कुल डाउन ट्रेंड में जाता हुआ ये शेयर आज हमें नजर आया है।
बट वही अगर देखें तो स्टॉक में गिरावट का कारण सीधा सा है, मार्केट आज काफ़ी ज़्यादा वीक था और कई लोगों ने प्रॉफिट बुकिंग भी किया होगा। छप्पन रुपये साठ पैसे के अराउंड ये शेयर ओपन हुआ था। छप्पन रुपये सत्तर पैसे के अराउंड का स्टॉक ने एक अच्छा हाई लगा। तिरपन रुपये पचासी पैसे तक का स्टॉक में एक लो भी आपको देखने को मिल जाएगा। वही बात कर लें इसके मार्केट कैप की, तो मार्केट कैप अभी भी दमदार है, eighteen point eighty four thousand crore के अराउंड का मार्केट कैप है, शानदार स्टॉक है गाइस। वही बात कर ले तो फिफ्टी टू वीक्स का हाई यहाँ पर अगर देखा जाए एटी रुपीज़ के अराउंड का हाई है, जैसे मैंने बताया कि हाँ, यही हमारा एक बड़ा टारगेट होने वाला है। और forty one point forty rupees के अराउंड का फिफ्टी टू वीक्स का लो भी आपको नज़र आ जाएगा। सो गाइस बढ़ते हैं यहाँ पर देख ले इसके वॉल्यूम की बात करें तो थ्री करोड़ के अराउंड की डिलीवरीज उठाई गई थी, कल के मुकाबले ये कम है। कल छः करोड़ के आसपास की डिलीवरीज स्टॉक में उठाई गई थी। कम्युनिटी सेंटिमेंट्स के आंकड़े पॉजिटिव है। बायर्स और होल्डर्स को मिला दे तो 85% लोग हैं स्टॉक में जो पॉजिटिव नज़र आते हैं। 85% लोग पॉजिटिव नज़र आते हैं और 15% लोग यहाँ पर सेल करने के लिए भी कह रहे हैं। तो गाइस अब बात कर लेते हैं डिविडेंड पेइंग स्टॉक की। जो हमारा डिविडेंड पेइंग स्टॉक है वो है Sarla performance fibres limited, textile sector का स्टॉक है। बावन रुपये पचपन पैसे के अराउंड का स्टॉक यहाँ पर अगर देखें तो क्लोजिंग देते हुए नजर आई ज़ीरो ज़ीरो पॉइंट सत्तर पैसे तक की एक बढ़त है, one point thirty five percent के हिसाब से स्टॉक बढ़ा है। और साथ ही बात करें तो हंड्रेड परसेंट होल्डिंग के लिए कहा जा रहा है स्टॉक में। और यहाँ पर एक्स डेट की बात कर ले तो बीस सितंबर 2022 है। इसके डिविडेंड की एक्स डेट फाइनल डिविडेंड दे रहा है। परसेंटेज की बात करें तो यहाँ पर टू हंड्रेड परसेंट ही आपको बताएगा। और दो रुपये पर इक्विटी शेयर का डिविडेंड आपको मिलने वाला है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगा होगा, वीडियो को लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you.